गाइस आज की वीडियो में हम जानेंगे अगर आप instagram यूज़ करते हैं और instagram अकाउंट को आप परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं तो आप कैसे परमानेंटली अकाउंट को डिलीट कर पाएंगे, वो भी अपने instagram अकाउंट को। यहाँ पे इजी से स्टेप्स को फॉलो करना और आप जो है अपने किसी भी instagram अकाउंट को ईजिली जो है यहाँ पर डिलीट कर पाएंगे। यहाँ पर दोनों ऑप्शन आपको दिखा दूंगा मैं, यहाँ पर डीएक्टिवेट और डिलीट दोनों में से आप कुछ भी कर लीजिएगा। या तो आप यहाँ पर परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं या फिर टेम्परेरी डीएक्टिवेट कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। तो चलिए जान लेते हैं हमें कैसे डीएक्टिवेट या फिर डिलीट करना है। वैसे तो मैं आपको परमानेंटली डिलीट पहले करके दिखा दूंगा कि कैसे करना है। सबसे पहले आपको करना क्या है, आपने instagram को ओपन करना है। instagram को जैसे ही आप ओपन कर लेंगे, प्रोफाइल पर क्लिक करना है, देन ऊपर आपको थ्री लाइंस पर क्लिक करना है। उसके बाद ये सब सेटिंग्स आपके सामने निकल कर आएंगी। यहाँ पर आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी देखने को मिल रहा है, सबसे ऊपर इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको अकाउंट सेंटर सबसे ऊपर देखने को मिल रहा है। इस अकाउंट सेंटर पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस अकाउंट सेंटर पर क्लिक करेंगे, आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको नीचे की तरफ देखने को मिल रहा है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, उसके नीचे पर्सनल डिटेल्स और ऊपर की तरफ यहाँ पर प्रोफाइल्स। तो आपको यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप पर्सनल डिटेल पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपकी मेल आईडी और फ़ोन नंबर्स और डेट ऑफ बर्थ वगैरह सब आ जाएगा। और नीचे आपको देखने को मिलेगा अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल। इस अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पर दो ऑप्शन हैं। सबसे नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है डीएक्टिवेशन और डिलीटेशन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ से आपको क्या करना है, ध्यान से सुनिए। यहाँ पर आपके जितने भी अकाउंट होंगे, जो भी आपने लॉगिन कर रखे होंगे, जो भी आपके, अ, आपके मोबाइल में ओपन हो जाएं, यहाँ पर आपको उसको सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी अकाउंट को आप डिलीट करना चाहते हैं या डीएक्टिवेट करना चाहते हैं। सपोज कर लीजिए माँ की रसोई के का ये instagram अकाउंट है, इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर दो ऑप्शन आपको दिखाता है। अब इन दो ऑप्शन को समझिए। डीएक्टिवेट अकाउंट, अगर आप नॉर्मल डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर ऊपर की तरफ यहाँ पर सेलेक्ट है, इसको करके कंटिन्यू कर दें। अगर आप डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर डिलीट पर सेलेक्ट कर लें। तो इसको यहाँ पर हमें डिलीट करना है तो डिलीट को सिलेक्ट कर लिया मैंने, देख सकते हैं। अब यहाँ पर पढ़ते हैं, delete your account is permanent. When you delete your instagram account, your profile, photo, video, comment, like and followers will be permanently removed. मतलब सभी चीज़ें हटा दी जाएंगी आपके अकाउंट से। If you the just like to take a break, you can temporary deactivate your account. अगर आप जो है डीएक्टिवेट नहीं करना, डिलीट नहीं करना चाहते तो डीएक्टिवेट कर सकते हैं कुछ टाइम के लिए, बट यहाँ पर आपको डिलीट ही करना है अपना अकाउंट, तो कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको एक रीज़न देना होगा कि आप अपने अकाउंट को क्यों डिलीट करना चाहते हैं। ठीक है, यहाँ पर privacy concern, want to remove something, can't find people, trouble getting started. तो यहाँ पर हम करते हैं समथिंग एल्स। समथिंग एल्स करने के बाद अब यहाँ पर आपको कंटिन्यू देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आपका मांगेगा पासवर्ड। अब आपको कुछ भी नहीं करना, सिंपल सा पासवर्ड डालना है, कंटिन्यू कर देना है। जैसे ही आप पासवर्ड डालने के बाद कंटिन्यू करें, आपका अकाउंट हो जाएगा लॉग आउट और आप यहाँ से बंद हो जाएगा आपका अकाउंट आपके instagram से। फिर आपको क्या करना है, तीस दिन तक अपने अकाउंट को लॉगिन नहीं करना है। अगर आपने तीस दिन के अंदर अंदर अपने अकाउंट को लॉगिन कर लिया, फिर से आपका अकाउंट जो है एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। तो तीस दिन तक उसको यहाँ पर बंद रहने देना है, चलाना नहीं है। तीस दिन के बाद ऑटोमेटिक वो डिलीट हो जाएगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है गाइस। बस आज के वीडियो में इतना ही, यही आपको बताना था। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आए मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.